उस महीने में जिसमें आप कंसीव करने की कोशिश कर रही हैं तो आप ज़रूर ये सोचिए कि मे बी आप कंसीव कर चुकी हैं, लेकिन कंफर्मेशन पीरियड्स मिस होने पे होती है और पीरियड्स मिस होने के बाद यूरिन का या ब्लड टेस्ट करने के ऊपर उसकी 100% कंफर्मेशन होगी।
Marham YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम dr misbah malik है और मैं as a senior gynaecologist Iqra medical complex Johar town Lahore में पिछले 25 साल से अपनी खिदमात सर अंजाम दे रही हूँ। इन खिदमात में एक गायनेकोलॉजिस्ट के ज़िम्मे में जितनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, जैसे बच्चियों के पीरियड्स के problems, ovarian cyst, hormonal imbalance, polycystic ovaries, pregnant होना, pregnancy के दौरान उनकी care, normal delivery, caesarean sections, uterus के प्रॉब्लम, यूट्रस की सर्जरीज़, लेप्रोस्कोपिक सर्जरीज़ और कॉस्मेटिक सर्जरीज़, ये सब मेरी स्पेशलिटीज़ में शामिल हैं। आज एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक जिस पर मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहूँगी वो है hamal ki nishaniyan। hamal की निशानियों में बहुत सी ऐसी बातें आती हैं जो आम ज़िंदगी में भी हो सकती हैं, लेकिन अगर आप 1 या 2 महीने से प्रेग्नेंट होने की कोशिश कर रही हैं, उसमें एकदम से इन अलामात का आना काफ़ी हद तक hamal को शो कर सकता है, hamal की निशानदही कर सकता है। इन अलामात में सबसे पहले प्रेग्नेंट होने पर, फर्टिलाइज़ होने पर जब एग जाके यूट्रस में लगता है तो इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होती है। बहुत थोड़ी सी ब्लीडिंग होती है, पीरियड्स की तरह नहीं होती, और ये इम्प्लांटेशन के 1 या 2 हफ्ते के बाद होती है। ये एक अलामत है जो कि आपको लगेगा कि बहुत अनयूजुअल टाइम पर अनयूजुअल तरीके से थोड़ी सी ब्लीडिंग हुई है। ऐसा हो तो आप थोड़ा सा खटक जाइए कि शायद pregnancy है। इसी तरह ओवुलेशन के बाद जिस्म का दर्जा हरारत बढ़ जाना, अगर अंडा रिलीज़ होता है और फर्टिलाइज़ होता है, यानी अगर pregnancy हो जाती है तो टेम्परेचर इंक्रीज़ रहेगा, वरना टेम्परेचर डाउन हो जाएगा। इससे एक नॉर्मल जिस्म का दर्जा हरारत जो कि 97.4 टू 97.7 डिग्री फ़ारेनहाइट तक होता है, अगर इससे 0.4 टेम्परेचर ऊपर हो और रहे तो ये भी एक निशानी है pregnancy होने की। ब्रेस्ट के साइज़ में इजाफ़ा होना, ये भी pregnancy के हार्मोन्स की वजह से होता है और बाज़ औक़ात ब्रेस्ट का अकड़ जाना, उसमें दर्द महसूस होना, उसमें तनाव महसूस होना, ये भी pregnancy की अलामात में से एक अलामत है। बहुत थोड़ा काम करके थकावट हो जाना, कमज़ोरी हो जाना, गिरी पड़ी तबीयत रहना, जैसे गिरे गिरे से हैं, ये भी इन्हीं अलामात में से एक अलामत है। दिल का ख़राब होना या उल्टियाँ आना, ये pregnancy की एक बहुत ही जानी मानी अलामत है। अगर ऐसा हो तो तब भी pregnancy के होने के चांसेस होते हैं।
इसी तरह भूख बहुत ज़्यादा लगना, बहुत ज़्यादा खाने को दिल करना, फूड की क्रेविंग्स होना, लेकिन खाया ना जाना, ऐसा लगना जैसे पेट भर गया है, बहुत थोड़ा खा के पेट भर गया है, या सिंपली खाने को देख के ऐसे फील होना कि जैसे बहुत ज़्यादा पेट भरा हुआ है, पेट अकड़ा हुआ है, मैदा फुल है, ये भी एक बहुत ही कॉमन और इम्पॉर्टेंट अलामत है। इसी तरह बहुत ज़्यादा नींद आना, गुनूदगी तारी रहना, सो के उठे भी तो ऐसे लगे जैसे नींद पूरी नहीं हुई, इस पर भी आप ये सोचिए कि शायद में भी आपको pregnancy है। पेशाब का बार बार आना, हर थोड़ी देर के बाद आप यूरिन करने जा रही हैं, थोड़ी देर बाद बैठी हैं फिर करने जा रही हैं और एज़ यूजुअल टू नॉर्मल बहुत ज़्यादा आपको यूरिन आ रहा है, ये भी एक बहुत ही कॉमन और इम्पॉर्टेंट अलामत है, मे भी आप कंसीव कर चुकी हैं। कब्ज़ का होना भी एक अलामत है। मुंह में बहुत ज़्यादा थूक आना जो कि पहले आपको नहीं आती थी, आप ये सोचिए कि मे भी इस दफ़ा आपको pregnancy है। इसी तरह मुंह में मेटेलिक टेस्ट आना और बहुत ज़्यादा प्यास का लगना, बार बार पानी पीना, बार बार भूख का लगना, ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट अलामत है। अगर इनमें से जो मैंने आपको चीज़ें बताई हैं, अगर इनमें से चंद भी अलामात हैं उस महीने में जिसमें आप कंसीव करने की कोशिश कर रही हैं, तो आप ज़रूर ये सोचिए कि मे बी आप कंसीव कर चुकी हैं। लेकिन कंफर्मेशन पीरियड्स मिस होने पे होती है और पीरियड्स मिस होने के बाद यूरिन का या ब्लड टेस्ट करने के ऊपर उसकी 100% कंफर्मेशन होगी। इसलिए इसके लिए अपने डॉक्टर से रुजू कीजिए। और मैं अपनी एक अगली वीडियो में आपको एक होम टेस्ट बताती हूँ जो कि आप घर में भी करेंगी तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आप प्रेग्नेंट हैं। Thank you very much ji.
Marham YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें।
अभी marham ऐप डाउनलोड करें और किसी भी मसले के लिए 2000 से जायद स्पेशलिस्ट डॉक्टर से ऑनलाइन ऑडियो या वीडियो कॉल के जरिए बात करें।